बिसमिल्लाह रह्मान रहीम, वेलकम तो दे सिक्स्थ लेक्चर ओफ मुस्लिम पर्सनल ला, मुस्लिम पर्सनल ला की चटे लेक्चर में खुशाम देद, आज का हमारा लेक्चर, Essentials of a Will है, Will, मर्जी या वसीयत, और इसकी जरुरियात की मतालिक आज की लेक्चर में हम वसीयत क्या है, Introduction, Legal Declaration of Intention of a Testator with respect to his property, वसीयत उस वसाहत या उस ऐलान को कहा जाता है, जो कि एक टेस्टेटर, एक वसीयत करने वाला, अपनी प्रापरटी, अपने जाएदाद या अपने माल दौलत के लिए करता है, मगर यह declaration गानूनी होना चाहिए, इससी वसीयत कहते हैं, It is carried out after the death of a testator, वसीयत पर वसीयत करने वाले की मौत के बाद अमल किया जाता है, आफिल, may be verbal or written, वसीयत, वरबल भी हो सकती है, जुबानी भी हो सकती है, और तहरीरी भी हो सकती है, Meaning of will, disposition of property which is to take effect at the death of the testator or will maker, विल की लफजी मानी है, जाइदाद या दौलत से दस्थबरदार होना, जो के वसीयत करने वाले की मौत के बाद अमल में लाया जाता है, Definition of will, will is the assignment of property to take effect after the death of the person, वसीयत, किसी शख्स की प्रोपर्टी उसकी मौत के बाद किसी दूसरे के ना मौन्तकिली को कहते है, Parties to a will, three parties, यानि वसीयत, तीन हिस्थों पर कम असकम तीन हिस्थों पर मुश्थमिल होती है, On my number first, testator, Testator, the person who makes a will, वसीयत कुनेंदा, वो शख्स जो की वसीयत करता है, उसे testator कहते है, Number two, legati, the person in whose favor a will is made, Legati, यानि वो शख्स या वो अश्खास, जो की किसी शख्स की वसीयत से तरका पाए, Number three, subject, the property bequested, वसीयत की तीसरी पार्टी जो है, वो है subject, यानि मिरास, वो जाइदाद या वो दोलत, जो की बतोर तरका छोड़ा जाता है, उसे subject कह जाता है, अब आते हैं, essentials of a will की तरफ, यानि, वो कौन से points हैं, जो के एक वसीयत में होने चाहिए, ताकि वो वसीयत valid करार दी जाए, तो सबसे पहले, declaration of intention, the most important factor is the declaration of the intention of testator, सबसे पहला point जो है, वो यह है के जो वसीयत करने वाला है, जो वसीयत को निन्दा है, उसकी intention, उसका एरादा, बिलकुल साफ और जाहिर हो, must be clear and certain, बिलकुल वाज़ हो, बिलकुल साफ हो, name of legality, property and will, must be present and clear, जिस के लिए वसीयत की जाती है, और जो प्रापरटी हो, वो भी मतायन हो, जिस के लिए वसीयत की जाती है, उसका नाम भी मालूम हो, और वसीयत का नाम भी मालूम हो, बिलकुल साफ और वाज़ हो, उसमें कोई शक को शुबी की गुंजाश ना हो, number two, transfer of property, जाइदाद की मनतकिली, transfer of property must take place after the death of testator, जाइदाद या दोलत की मनतकिली जो है, वो वसीयत कुनिन्दा की मौत के फौरण बाद किया जाता है, यानि वसीयत कुनिन्दा जब तक जिन्दा है, उसकी जिन्दगी में property transfer नहीं हो सकती, number three, competency of testator, testator must be adult, sound minded and competent, minor and lunatic or not competent to make will, तीसरी बात, तीसरा नकता, जिसे ध्यान में रखना चाहिए, वो है competency of testator, यानि वसीयत करने वाली की सलाहियत, testator को बालिख, आकिल और competent होना चाहिए, उसमें ये सलाहियत होनी चाहिए, कि जिस property की वो वसीयत कर रहा है, उसकी अपनी मिलकियत हो, और उसकी transfer करने की जो authority हो, उसी के पास मुझूद हो, नाबालिख अफराद और दिवानिक की वसीयत, नाकाबल एथिबार है, नाबालिख और दिवाना जो होता है, वो वसीयत नहीं कर सकते, कर भी लें तो उस पर अमल नहीं किया जाएगा, निम्बर फॉर फैक्टर, competency of legati, legati must be able to hold the property, जिसके नाम पे वसीयत की जाए, जो विरास्त पाए, उसमें ये अहलियत होने चाहिए, कि वो उस property को अपने قبضे में ले ले, legati must be present at the time when will is made, जब वसीयत की जाती है, तो जिसके नाम पे वसीयत की जाती है, जो विरास्त में हिस्सा पाता है वसीयत की रूँ से, वो वसीयत करने के वक्त पे मुझूद होना चाहिए, unborn जो child होता है, वो अगर वसीयत कुनिंदा की मौत के, छे महीनों के अंदर अंदर पैदा हो जाए, तो वो भी competent होगा, अगर उस के लिए कोई वसीयत की जाए, तो वो वसीयत काबल एतिबार होगी, वसीयत का जो सबजेक्ट हो, वो गानूनी हो, वैलिड हो, जिस काम के लिए वसीयत की जाए, वो भी लाफल होना चाहिए, गानूनी होना चाहिए, गानूनी काम के लिए कोई वसीयत अगर की जाए, तो वो वसीयत बातिल होगी, उस पर अमल नहीं क्या जाएगा, मसला कोई शखस कहे कि मेरी मौत के बाद, मेरे प्रॉपर्टी में से वन तर्ड जो है वो प्रॉपर्टी इस्तेमाल करके गेर कानूनी असलहा खरीदा जाए या कोई ऐसी एक्टिविटी, कोई ऐसी हरकत जो कानून की नजरों में जर्म हो, वो किया जाए तो ऐसी वसीयत का कोई एतिबार नहीं होगा इस पर अमल नहीं किया जाएगा वसीयत हद में रहकर होने चाहिए इसलाम ने जो कवानी मकरर किये हैं यानि कुल तरके का एक बटतीन हिस्सा वसीयत इस से ज्यादा नहीं होना चाहिए हाँ, कुछ exceptional cases हैं जिसकी discussion बाद में आईगी Number 7, registration of the will A will must be registered according to the registration act rules Registration act के गवानी के तहत वसीयत registered होनी चाहिए So, we can conclude that will or वसीयत may be made of any property capable to be transferred and exists at the time of the death of the testator वसीयत वो property जो के मुंतकिल होने के काबिल हो और वसीयत करने वाले के मौत के वक्त मुझूद हो वसीयत करने वाले की अपनी property हो उसमें हो सकती है It should not exceed one third of the testator's total property after paying the funeral expenses of the testator वसीयत करने वाले की जो property है उसकी तजहीज तक्वीन पर अखरजात जो हो जाएं उन मेंसे जो बच जाएं उस बच्चे हुए हिस्से में एक बटतीन से ज्यादा नहीं होनी चाहिए The limit of will may be approved more than the given limits on a convention If the Ayers give their consent to do so ये जो हुदूद हैं वसीयत के one third इसमें इजाफ़ा भी हो सकता है लेकिन इसके लिए शर्त ये है के जो वारिस हैं वसीयत करने वाले के वो वारिस अपनी मर्जी उसमें शामिल कर दें तब जाके इजासत हो सकती है के वो one third से ज्यादा property के लिए वसीयत करें उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गई होगी तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब के जिए वीडियो लाइक के जिए शेयर के जिए अपना ख्याल रखियेगा अल्ला हाफिज